Hello students, music की first class में आपने सीखा था कि सुरू कितने होते हैं, किस तरीके से सुरू को लगाया जाता है और उनका प्रयोग कैसे one by one करके हम आगे बढ़ते जाते हैं और आज की music की class में हम बाकी बचे हुए सुरू को लगाएंगे और देखेंगे किस तरीके से एक के बाद एक करके हम बढ़ते जाते हैं तो ये तो हुए सुरू में बढ़ने की बात कि कैसे one by one करके हम एक के बाद एक जाते हैं तो पहले हम देख लेते हैं कि कैसे आगे के सुरों को लगाते हैं सा रे गा मा पा इन सुरों को आपने जाना था एवा फिर से आज मैं रिपीट करूँगे इनको थोड़ा सा स्पीट के साथ और आपको उसको सुनना है फिर रिपीट करना है एक सुर को मैं दो-दो बार रिपेट कर रही हूँ ओके ओम से स्टार्ट किया था थोड़ा सा ओम से स्टार्टिंग करेंगे ओम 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 कि ओम के बाद मैंने सा बताया था किस तरीकी से लगाते हैं कि किसी फ्रिक्वेंसी में सा भी लगेगा सा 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 खोड़ा सोर आवाद में फोर्स डालेंगे फोर्स और इसके बाद ब्रे को लगाएंगे खोड़ा थोड़ा एक एक करके जैसे हम सुरों में बढ़ेंगे वैसे वैसे फोर्स भी बढ़ता जाएगा ओके कि असे सारी गा हुःत क्षर इसके ठाएंगे पाहा हुंट राएंगे कि यहां तक मैंने आपको बता दिया था फर्स्ट और सेकेंड पाइट में अब इसके आगे देखते हैं कि कैसे सुर्व जिस तरीके से बढ़ते हैं उसी तरीके से फोर्स भी उसमें बढ़ता जगता है पाइट अब इसको ध्यान से सुमना है ठीक है किस तरीके से फोर्स बढ़ा के हम आगे के सुरूं को लगाते हैं धाँ फिर नी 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 अगर आपकी सांस फूलने लगे तो आप आइस्ता थोड़ी थोड़ी सांस भी ले सकते हैं ठीक है थोड़ा सरूप करके और सांस को अंदर से बाहर के ओर खीचे निकाले और फिर इसके बाद बूसरा शुट लगाएं जादा आसानी होगी लगाने में नहीं तो आपकी सांस बहुत देर तक नहीं चल पाएगी तो आपका सुर्वी उतना अच्छा नहीं लगेगा जितनी फ्रिक्वेंसी में होना चाहिए उतना नहीं हो पाएगा इसलिए थोड़ा सा रिलैक्स कर लें दो सेकेंड के लिए नी सा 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 अब एक सुर को जब कहना चाहिए कि उपर के सुरूं को जब आप लगाएंगे तो थोड़ी से एनर्जी की ज़रूरत पड़ेंगे तो उस एनर्जी को बनाए रखने के लिए आपको थोड़ी थोड़ी देर में आपने से दो बार सुरु लगाया थोड़perform में ऩिल तो फिर इसके बाद लगाया आपको आसानी होगी है कि और अगर नहीं लिए तो वह है तो अगर सुर्गरेंशी में सुर नहीं लगा तो सुरु लगाने का कोई भी मतलब नहीं निकले से नखूल अगर तो कोई मतलब नहीं निकला मतलब मुजिंग नथेंग तो जब सारी चीजें फ्रेक्वेंसी में डिपेंड हैं तो अच्छा यह है कि हम थोड़ा सा रिलेक्स करें ज्यादा नहीं केवाल एक दो सेकेंड का और फिर उससी सुर को लाएंगे हैं ना सा यहम् सा यहम् तो हम चले कहां से थे साथ से हैना जैसे कि मैंने बताया था साथ सुरू होते हैं वन वाई वन कैसे करके फोर्स बढ़ता जाता है तो यह समझ में तो आ गया होगा आप लोगों को लेकिन फिर भी में एक बार फिर से रिपीट कर देती हूं साथ से लेके साथ Okay? सारे गामा पारे साथा निव साथ कि मतलब एक एक करके सिढ़्डियां चड़ना है और इसके बीच में आपको खांसी आती है या कुछ भी तो इससे टैंसर नहीं लेना है थोड़ी से प्रॉब्लम स्टार्टिंग में होगी है ना फिर इसके बाद अपने आप वो बन वाई बान स्टेप वाई स्टेप करके चलता ते आए दो